नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। गुजरात के मोरबी पुल के दिल दहलाने वाली घटना तो आप देख ही रहे होंगे। अब तक खबर आ रही है कि 141 लोग मर चुके हैं, 50 से ज़्यादा उसमें बच्चे शामिल हैं। ऐसी घटनाओं पर आप क्या सोचते हैं? यही ना कि वो भगवान ने ऐसा कुछ कर दिया होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। सरकार की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं प्रबीर पुरकायस्थ। तो जब इस पूरी घटना को आप पहली नजर में देखते हैं तो आपको किस तरह के सवाल पूछने के मन करते हैं एक सरकारी अथॉरिटी से? कहां कहां पर आपको पेंच दिखाई देता है?
देखिए, पहली बात तो ब्रिज हमारी बनाई हुई चीज है, पुल जो है इंसान बनाता है, तो उसकी देखभाल करना और उसकी सेफ्टी वो उस पर नज़र रखना ये सरकार की जिम्मेदारी हमेशा होती है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्रीय सरकार हो या तो म्यूनिसिपल अथॉरिटी हो, जो इसमें मोरबी की जो म्यूनिसिपल बॉडी थी उसकी सबकी जिम्मेदारी होती है।
हम्म, बिल्कुल।
और इस हिसाब से मुख्य जिम्मेदारी अगर देखी जाए <clears throat> तो पुल की म्यूनिसिपल अथॉरिटी की थी और राज्य सरकार की थी, क्योंकि वो नदी के ऊपर से वो ब्रिज बनाई गई है और वो नदी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, द्वारा नियंत्रित होती है। और वो अगर सेंट्रल वाटरवे नहीं है तब केंद्रीय सरकार आता है, तो स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी, राज्य सरकार की जिम्मेदारी उस पर रहती है। तो इसीलिए ब्रिज सेफ्टी उस हिसाब से अगर देखें तो दोनों की जिम्मेदारी थी, म्यूनिसिपल अथॉरिटी की जिन्होंने उस पुल पर उसकी देखभाल करते थे, और क्योंकि उसको रिपेयर करके दोबारा अच्छी तरह से चालू करने के लिए जिम्मेदारी उन्होंने ली थी, क्योंकि एक कंपनी को जिम्मेदारी उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया था, तो इसीलिए म्यूनिसिपल अथॉरिटी की तो जिम्मेदारी इसमें है ही।
हम्म, और हम्म, एक बात मतलब जो निकल के वस्तु स्थिति आ रही है कि केवल चार दिन, चार दिन चला और उसके बाद ब्रिज टूट गया, उस पर ज्यादातर लोड हो गया और बहुत पुराना ब्रिज था और छह महीना मरम्मत में खर्च हुए। तो इन सारों के बीच में आपको कहां पे दिखता है कि कमियां कहां कहां पर थीं?
देखिए, ये जो हैंगिंग ब्रिज है, जो झूला इस हिसाब से जो है, झूलता हुआ ब्रिज है, झूलता हुआ पुल है, तो इसकी खासियत कुछ अलग है दूसरे ब्रिजों से।
हम्म, बिल्कुल झूलता हुआ ब्रिज,
अगर दूसरी ब्रिज को देखें वो पिलर्स पे बनती है, पिलर्स के ऊपर उसकी एक पटरी होती है, उसके ऊपर से गाड़ियाँ, इंसान, ट्रे, रेल सभी जाती है।
बिल्कुल।
तो वहाँ पर जो सेफ्टी होती है वो हर सेक्शन का अब अलग-अलग देख सकते हैं, पूरी ब्रिज की एक साथ गिरने की संभावना नहीं होती।
इस झूला वाली जो ब्रिज है, इसमें खासियत है कि पूरी स्ट्रक्चर को आपको देखना पड़ता है। अगर पूरी स्ट्रक्चर को आप नहीं देखेंगे, एक जगह पर अगर कमज़ोर होगा तो पूरी ब्रिज गिर जाएगी नदी में। तो यही खासियत है कि पुल जो झूला वाली जो पुल है, इसकी खासियत यही है। और इस तरह के बहुत ज़्यादा पुलें है नहीं, भारत देश में भी बहुत ज़्यादा पुलें ऐसा है नहीं, पहाड़ी इलाके में होता है। और ये काफ़ी पुराना पुल जो आप कह रहे हैं था, तो इसमें जब ये मेंटेनेंस की कॉन्ट्रैक्ट दी गई, हम उस कॉन्ट्रैक्ट को देख ही रहे हैं, तो उस मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट में ये कहीं जिक्र नहीं है उसकी सेफ्टी का नज़र, उसका नज़र कौन रखेगा इस पे, आपकी जो ब्रिज की क्या स्थिति है, उस पे क्या मरम्मत करनी है, कितने लोग उस पर चढ़ पाएंगे।
हम्म। हम्म।
जब ये कह रहे हैं कि आप टिकट इशू कर सकते, उसे वसूली कर सकते, दो करोड़ पैसे के आधार पे आपको दी, दी जा रही है और इसका वसूली पंद्रह साल में करेंगे, कहीं ये जिक्र नहीं है कि इसकी सेफ्टी का देखभाल कौन करेगा, इसकी जांच कौन करेगा कि आप जो कर रहे हैं वो सही है या नहीं। आप इसको रिपेयर करने के बाद कितने टिकट एक वक्त आप दे सकते हैं, इन सब चीज़ों की इस दस्तावेज में, डॉक्यूमेंट में कहीं नहीं है। ये भी नहीं है कि आप मरम्मत करने के लिए आप क्या करेंगे और मरम्मत हो जाने के बाद इसकी कौन परीक्षा करेगा, ये सही मरम्मत हुआ है या नहीं हुआ है, वो भी नहीं है। और ये भी लिखा गया है कि इस पे कोई सरकारी दखलंदाज नहीं होगा, मतलब कि जो सेफ्टी रिक्वायरमेंट है, ब्रिज सेफ है या नहीं है, उसके लिए भी कोई नज़र, उसका उस पर नज़र रखने वाला कोई सरकारी अथॉरिटी इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक नहीं है। मतलब खुला छूट दिया गया निजी कंपनी को, अब जो चाहे करे और कितना टिकट बेचे वो भी आप पर है। तो ये एक, एक हिसाब से क्या कहेंगे, एक बहुत बड़ा गलती है कि इस तरह के ब्रिजेस पे आप कोई भी इंजीनियरिंग दृष्टिकोण इस दस्तावेज में नहीं दिखाई पड़ता जो कॉन्ट्रैक्ट था इन कम, निजी कंपनियों के साथ इस म्यूनिसिपल अथॉरिटी का। ये तो एक बहुत बड़ा खामी था जिसका गुजरात, मोरबी शहर और जो लोग उस दिन आए थे ब्रिज में चढ़ने के लिए, देखने के लिए, एक अनोखा चीज़ है, इतना बड़ा झूला झूलता हुआ ब्रिज, तो उसका मसूल वो दे रहे, वसूल वो क्या कहेंगे, इसका कीमत वो चुका रहे हैं।
आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि सरकारी दखलंदाजी का कोई जिक्र नहीं था, सरकारी जिम्मेदारी का कोई जिक्र नहीं था, जबकि वो सार्वजनिक संपत्ति थी। तो अगर मैं पूछूं, जिस तरह से एफआईआर बताता है कि क्लर्क पर कर दिया गया है, मैनेजर पर किया गया है, लेकिन ओरेवा कंपनी के मालिक पर नहीं किया गया है, किसी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पर नहीं किया गया है, तो ये सारी चीजें क्या बताती हैं?
देखिए, अब तो खैर इस पे इन्वेस्टिगेशंस और भी होंगे, और भी लोगों की इसमें दखल होगी देखने के लिए क्या हुआ क्या नहीं होगा। इसके लेके कोर्ट में जाने की बात चल रही है, कोर्ट में भी ये आने वाला है। तो ये बात तो सही है कि जो इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको बहुत दिन तक बचना मुश्किल है। ये बात सही है कि केसेस लंबे चलते हैं हिंदुस्तान में, उसके बाद देखा जाएगा क्या होगा नहीं होगा। लोगों की जान तो गई, वो तो वापस नहीं आएगी, पर हमें ये कम से कम निर्धारित करना चाहिए ऐसे पुलों की जो आपने कहा कि सार्वजनिक संपत्ति है, अगर निजी कंपनियां उसको बनाती भी है पर है तो सार्वजनिक संपत्ति, तो उसकी देखभाल, उसकी निगरानी और उसकी रेगुलेशन जो कहते हैं, उसकी सेफ्टी का क्या प्रबंध है ब्रिजेस का, ये हमको अच्छी तरह देखना है। और ये हमारे लिए एक चेतावनी है कि जब इस तरह के हम ब्रिजेस को निजी हाथ पे देते हैं तो हमारा क्या-क्या भूमिका होनी चाहिए, कौन सी चीज़ों पर निगरानी होनी चाहिए, ये साफ हो गया। इन सब चीज़ों पे दृष्टिकोण हमारी होनी चाहिए और सिर्फ सरकार की नहीं, हमारी और आपकी भी होनी चाहिए कि सरकार का सही रास्ते में रखने का। इसमें तो एक बहुत बड़ा जो कहेंगे फेलियर है कि राज्य सरकार तरफ की तरफ से निगरानी नहीं थी। साफ है कि सेफ्टी राज्य सरकार की थी क्योंकि ये नदी के ऊपर बना। दूसरी बात, एमसीडी जब कॉन्ट्रैक्ट किया उसके अंदर कोई आपकी सेफ्टी के बारे में कोई जिक्र नहीं है। और ये भी नहीं है कि जब पहले जब शुरू हुआ था पंद्रह लोग चढ़ पाने की इजाज़त होती थी एक टाइम पे, कितने लोग चढ़ेंगे?
बिल्कुल।
सुना है कि 125 की इजाज़त थी चढ़ने के लिए, टिकट काटने के लिए। 125 की वजन लोगों की लेने के लिए क्या आपकी ब्रिज की डिज़ाइन होनी चाहिए, वो किसी ने चेक किया था? क्या चेक किया था कि इसकी पुरानी पुल है, उसकी जो स्टील केबल्स है, उस केबल्स की मियाद जो है, उम्र कितना और साल हो सकता है, उसका टेस्ट होता है। इन सब चीज़ों की जो पुरानी चीज़ें हो जाती है उसका टेस्ट होता है कि कितना इस पे और स्ट्रेंथ बचा है। इस तरह का कोई टेस्ट किया था? कोई जिक्र हमें इस तरह दिख नहीं रहा है कॉन्ट्रैक्ट में। इसको देखते हुए हमारे लिए बहुत बड़ी सबक है ये कि कैसे ब्रिज की सेफ्टी जो है वो कैसे नहीं करना चाहिए। ये हमारे पास एकदम साफ है। मैंने जो कहा इसका कीमत चुका रहे हैं वो जिनकी मौत हुई है, जो अभी अस्पताल में है। और मेरे ख्याल से एक इतना बड़ा सबक हमको इस तरह से नहीं मिलना चाहिए था। इसका पहले ही सरकारी तंत्र का ये जिम्मेदारी थी कि इस झूलता हुआ पुल, इसकी काफ़ी चर्चा है, तो उसका जब आप मेंटेनेंस पे दे रहे हो किसी को तो उस पर क्या देखभाल आपकी होनी चाहिए, क्या निगरानी आपकी होनी चाहिए, ये हमको देखना चाहिए था।
हम्म। हम और आप, मतलब आम लोग तो यही कहते हैं जब ऐसी दुर्घटना घट जाती है तो भगवान की कृपा है, पता नहीं क्या हो गया। लेकिन आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है।
तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूं, हर एक लेवल पे अगर आप इस इसी बात को उदाहरण में रखते हुए, इस ब्रिज को उदाहरण में रखते हुए, हर एक लेवल पर इंजीनियर भी होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी होता है, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस भी होता है, कॉन्ट्रैक्टर भी होता है, तो इन सारी की जिम्मेदारियों को तय करते हुए अगर एक कॉन्ट्रैक्ट बनाया जाए जो मतलब लोक कल्याणकारी हो, जहां पर ऐसा ना हो कि कोई छूट के चला जाए और कुछ गलत कर दे, तो आप क्या बताएंगे हमारे सभी सभी दर्शकों को कि कैसा वो होना चाहिए आपके मुताबिक?
देखिए, अभी इतने विशद चीज में नहीं आना चाहता हूँ।
हाँ,
मुख्य रूप में म्यूनिसिपल अथॉरिटी की जिम्मेदारी थी क्योंकि प्राइमरी कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने ही दिया था।
बिल्कुल।
दूसरी जिम्मेदारी राज्य सरकार की थी क्योंकि ब्रिज नदी के ऊपर बना था, तो इसीलिए उसका सेफ्टी राज्य सरकार के नियंत्रण में आता है। हाईवे वाटरवेज की जिम्मेदारी राज्य सरकार की है, दोनों के पास थी।
बिल्कुल।
और तीसरी जिम्मेदारी जो ब्रिज रिपेयर करने का जिम्मेदारी लिया था, इस पर कोई दो राय नहीं, उसका भी जिम्मेदारी है, क्योंकि जब आप पंद्रह साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हो, आप ये भी कह रहे हो कि इतना खर्चा करके आप ब्रिज बनाओगे और उससे आप वसूली करो, करोगे टिकट काट के, तब उसकी सेफ्टी भी आपकी भी जिम्मेदारी होती है।
बिल्कुल।
उसकी ऊपर भी आपकी कुछ इंजीनियरिंग डॉक्यूमेंट्स होनी चाहिए, आपने क्या किया इस सेफ्टी के लिए। तीनों पे जिम्मेदारी जाती है, किस पर ज़्यादा किसका कम, ये तो खैर बात की बात है।
जानने वाली बात क्या है कि सार्वजनिक संपत्ति थी और वहां पर जब एग्रीमेंट हुआ तो किसी भी सरकारी दखलंदाजी की बात नहीं की गई। तो ऐसी सरकार का आप क्या कहेंगे? शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick. अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर पेज को लाइक कर सकते हैं, हमारे वेबसाइट पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं। शुक्रिया।